हेलो दोस्तों, आप सभी का the logical Indian YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं एडवोकेट पंकज कुमार त्रिपाठी और आज मैं चर्चा करूंगा आपसे कि अगर आज के दौर में, जी हां, आज के दौर में अगर बाबा साहब डॉक्टर भीमराव आंबेडकर होते तो क्या करते। यानी जब ये थे उस समय की चुनौतियां अलग थी, परिस्थितियां अलग थी। तब इन्होंने जो कार्य किया, जिस तरह से देश और समाज के लिए योगदान दिया, उस आधार पर अनुमान लगाया जाए कि अगर आज बाबा साहब होते तो आज की परिस्थितियों में, आज की चुनौतियों से निपटने के लिए, आज के देश और समाज के लिए ये क्या कर रहे होते। दोस्तों, सबसे पहली बात कि बाबा साहब हर उस व्यक्ति के साथ खड़े थे, हर उस व्यक्ति के लिए खड़े थे, हर उस व्यक्ति को आगे बढ़ाने के लिए अड़े थे जो समाज में पीछे छूट गया था, जिसके साथ किसी भी तरह का शोषण हो रहा था। तो ठीक है, तब में और आज में क्या अंतर है? उस समय जो शोषण था, जो लोग पीछे छूट गए थे, उनके छूटने का कारण था क्या? सामाजिक कुरीतियां। तो बाबा साहब उस समय सामाजिक कुरीतियों का विरोध कर रहे थे, जबकि आज जिनका भी दमन हो रहा है वो नफरत के शिकार हैं, चाहे वह अल्पसंख्यक समुदाय हो या कि विपक्ष के नेता हो या कि रोजगार के लिए आंदोलन कर रहे लोग हों या एमएसपी मांग रहे किसान हों। आज जो लोग भी पीड़ित हैं वो नफरत के शिकार हैं या फिर सरकार द्वारा संविधान की नाफरमानी से उपजे शोषण के शिकार हैं। तो यानी कि आज अगर बाबा साहब होते तो ये दो बातों के खिलाफ बोलते, नफरत और संविधान की नाफरमानी, इन दो के खिलाफ आवाज उठाते। पहली बात कि ये किस अवस्था में होते कि क्या क्या बोलते। जैसे एक मतदाता के रूप में, एक आम व्यक्ति के रूप में, किसी पार्टी के बहुत बड़े नेता के रूप में, किसी पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में, एक पत्रकार के रूप में। इस प्रश्न के उत्तर में भी इनको हम उसी अनुपात में रख रहे हैं जिस अनुपात में ये तब थे, यानी इनकी अपनी एक विशेष पहचान थी। ये बिल्कुल निडर थे, तनिक भी किसी से भी नहीं डरते थे। और निडरता का कारण क्या था? तर्क। जब आप तर्क और न्याय से बात करते हैं तो आपके अंदर डर नहीं रहता है। आज के समय में अगर बाबा साहब होते तो सबसे पहले ये सत्ता से सवाल करते नफरत पर और संविधान की नाफरमानी पर। क्या ये चुप रहते? जी नहीं। क्या करते? सवाल करते। सवाल करने के लिए क्या करते? क्या केवल कहीं बैठकर बस सवाल करते? जी नहीं। ये अपने समय में जनता के बीच में जाया करते थे, तो ये जनता के बीच में जाते, तमाम तरह के शोषण के शिकार लोगों के बीच में जाते, उनका दुख दर्द सुनते, और जहां सामाजिक कुरीतियों या सामाजिक कुमान्यताओं के कारण कोई शिकार हो रहा होता, वहां उन सामाजिक मान्यताओं पर प्रहार करते, और जहां सरकार के कारण कोई शोषण का शिकार हो रहा होता, वहां सरकार से सवाल करते। करते कि नहीं करते? बिल्कुल करते। तो ऐसे में आज अगर बाबा साहब होते तो दो काम करते। एक तो सरकार से सवाल करते, कुमान्यताओं के खिलाफ मिले मूल अधिकारों को प्रवर्तित करने के लिए कदम उठाने के लिए। क्यों? क्योंकि जो कुप्रथाएं हैं उनको भारत के संविधान में रोका जा चुका है। अब अगर कहीं कुप्रथाओं के कारण किसी का कोई शोषण हो रहा है तो इसको रोकने की जिम्मेदारी सरकारों की है। जी हां, डबल इंजन, ट्रिपल इंजन सरकारों की। बड़ी अच्छी बात है, ट्रिपल इंजन सरकार है। तो बाबा साहब इस संविधान को हाथ में लेते और कहते कि इसमें जो तुम्हारी सरकार की जिम्मेदारी है उसे तुमने क्यों नहीं निभाया कि यह शोषण हुआ, और शोषण होने के बाद तुम्हें जो उपचार और दंड देना था उसके लिए क्या किया। एक तो यह सवाल करते, किस पर? सामाजिक कुप्रथाओं के आधार पर हो रहे शोषण पर। दूसरा, नफरत के आधार पर हो रहे शोषण पर यह क्या कहते कि उसको भी संविधान में प्रतिबंधित किया गया है। यानी जिस समय ये बोला करते थे तब इनके पास कोई दस्तावेज इस तरह का नहीं था, केवल तर्क था। उस समय जितने भी नेता, जितने महापुरुष बोलते थे, तर्क था उनका। आज तो आपके पास दस्तावेज है बोलने का, वो दस्तावेज जिसकी कसम खाकर, शपथ लेकर, जिसके माध्यम से हुए चुनाव से ही सरकार में सत्ताधीश बैठे हुए हैं, जिसे वो झुठला नहीं सकते। तो क्या ये चुपचाप कहीं बैठे रहते? जी नहीं। क्या ये केवल पार्टी बनाकर वोट पाने का इंतजार करते? कदापि नहीं। एक काम और करते, आर्थिक भ्रष्टाचार के खिलाफ तो जबरदस्त हमला करते, क्योंकि बहुत बड़े अर्थशास्त्री थे। जी हां, बाबा साहब बहुत बड़े विधि शास्त्री से ज्यादा बड़े अर्थशास्त्री थे। जी हां, ये अर्थशास्त्र के विशेषज्ञ थे।
तो ये सवाल करते इलेक्टोरल बॉन्ड पर, ये सवाल करते राफेल पर, ये सवाल करते पब्लिक सेक्टर के अंधाधुंध प्राइवेटाइजेशन पर, ये सवाल करते कि जिस कोरोना काल में और जिस नोटबंदी के कारण भारत की आम जनता की आमदनी घटी और गरीबी आई, उसी दौर में आखिर कैसे भारत के चंद पूंजीपति अमीर हो रहे हैं। तो ये सवाल करते पूंजी के केंद्रीकरण पर कुछ लोगों के हाथ में जाने पर। इनका सवाल इन मुद्दों पर होता। तो दोस्तों, अगर कोई नेता इस समय यह सवाल कर रहा है और जनता में घूम रहा है, तब तो वो इनके पद चिन्हों पर चल रहा है। अगर कोई नेता इनकी वो बातें, इनकी तरह के आचरण नहीं कर रहा है, जो ये होते तो करते, तो चाहे वो बाबा साहब की जितनी बड़ी तस्वीर लगा ले, जितना उनकी मूर्ति पर माला फूल चढ़ा ले, जितना खुद को उनका भक्त घोषित कर दे, वो उनका भक्त नहीं है। एक बात और जानिए, क्या बाबा साहब जात जात की राजनीति करने की वकालत करते? जी हां, इन्होंने एससी एसटी पार्टी बनाई थी, लेकिन जिस समय बनाई थी उस समय का एससी एसटी समाज बिल्कुल अलग थलग था, बिल्कुल सौ फीसदी अलग थलग था। यानी अगर हमको एक विशेष कमजोर वर्ग खोजना था तो हर जात समाज में जाने की जरूरत ही नहीं थी, ये तो पूरा का पूरा स्लॉट ही कमजोर गरीब था। लेकिन उसके साथ ही साथ बाबा साहब ने और कहीं से भी अगर कोई कमजोर था तो उसके लिए भी आवाज उठाई, खासकर सवर्ण महिलाओं के लिए। तो अगर आज के समय पर होते तो अब ये देख रहे होते कि हर समाज से लोग मुख्यमंत्री बन चुके हैं, चाहे जीतन राम मांझी जी हों या मायावती जी हों, चाहे कल्याण सिंह जी हों या नरेंद्र मोदी जी हों, प्रधानमंत्री बने हुए हैं। हर समाज वर्ग जात के आने वाले ऊंचे पदों पर बैठ चुके हैं, सिवाय कुछ अल्पसंख्यक वर्ग के। जी हां, जो नफरत के शिकार हुए हैं। और फिर ये देख रहे होते कि हमने जो उस समय अलग थलग पड़े वर्ग को एक वर्ग का नाम दिया, समाज को एक वर्ग का नाम दिया, और उनको आगे बढ़ाने के लिए, क्योंकि वो पूरा का पूरा वर्ग ही अलग थलग था, एक राजनीति की, बाद में वो हमारी राजनीति जातियों में बंट गई। यानी कम से कम वो एक पूरा वर्ग एक साथ था, एक चिन्ह के था, एक लक्षण के था, एक तरह की कठिनाई में जीवन जी रहा था, इस नाते हम उनको ले आए। लेकिन अब तो ये जात की राजनीति करने लगे नेता, और जात की राजनीति करने से दो समस्याएं आई। एक तो कि जो एक वर्ग था वो भी तमाम टुकड़ों में टूटेगा, और दूसरे जब आप जात की राजनीति करने लगते हैं तो आप अन्य जातियों में जो उसी तरह के शोषित वंचित पीड़ित लोग हैं हो गए हैं जो साठ साल, सत्तर साल सरकार चली, समाज बदला, परंपराएँ छूटी तो ऊंच नीच हर जगह हुए। तो उनके लिए अब आप न्याय की बात नहीं करेंगे। क्या बाबा साहब इस अतर्क को जीते? कदापि नहीं। तो ये कोई नया पैमाना खींच करके, कोई नई लाइन खींच करके आज की राजनीति के शिकार लोगों को अपनी आवाज़ देते। आज के बेरोजगार युवाओं के पक्ष में बोलते। हर जाति धर्म के लोग किसानी का काम करते हैं खेती बाड़ी का काम करते हैं। जिस समय बाबा साहब राजनीति कर रहे थे, उस समय किसान होना गर्व की बात थी, मजदूर होना उसके नीचे था। आज किसान होना मजदूर होने से, उस समय के मजदूर होने से ज़्यादा मुश्किल हो गया है, क्योंकि सारी सब्सिडी किसानों की खत्म हो गई है। जिस रेट पर किसी फॉर्च्यूनर के लिए डीजल मिलता है, उसी रेट पर पंपिंग सेट के लिए और ट्रैक्टर के लिए भी डीजल मिलता है। समझिएगा बात को। तो बाबा साहब इस अन्याय पर सवाल करते। अगर कोई नेता इनका वारिस है तो उसकी पहचान किस आधार पर होनी चाहिए कि क्या वो आज के समय में ये सब कर रहा है? अगर वो कर रहा है तो इनका वारिस है, अगर नहीं कर रहा है तो चाहे नारा जितना बड़ा लगा इनका वारिस नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए इनका वारिस नहीं है। एक काम ये और करते, तमाम बुद्धिजीवियों को आगे बढ़ाते, और एक काम और करते कि संविधान बनाने के लिए बाबा साहब अपनी पूरे जीवन कांग्रेस के विरोध में राजनीति कर रहे थे। क्यों? क्योंकि कांग्रेस का लक्ष्य, सबसे प्रमुख लक्ष्य था देश को आजाद कराना, जबकि बाबा साहब का प्रमुख लक्ष्य था नीचे के समाज को ऊपर लाना, बराबरी पर लाना। तो इनको लगता था कि ये जो मुद्दे पर, जिस मुद्दे पर ये चल रहा है उस पर कांग्रेस क्यों नहीं चल रही है, जबकि कांग्रेस भी समाज सुधार करती थी, लेकिन कांग्रेस अपना प्रमुख लक्ष्य रखती थी देश की आजादी, और वो कांग्रेस का लक्ष्य नहीं था, वो देश का लक्ष्य था उस समय। वैसे ही देश का बुद्धिजीवी तबका समाज सुधार भी चाहता था, तभी समाज सुधार संभव हो पाया। जिसको आवाज देने वालों में से बाबा साहब एक प्रमुख थे। लेकिन इतने के बावजूद भी जब संविधान निर्माण की बात आई तो बाबा साहब कांग्रेस के साथ शामिल होते हैं संविधान सभा में। तो आज बाबा साहब जब संविधान खतरे में होता तो कहां जाते? खुद संविधान बचाने की मुहिम में अगुवाई करते, इंतजार नहीं करते, अगुवाई करते कि सबको एक साथ ले चलो जिससे कि संविधान बचे। किसको किसको? जनता को भी और दलों को भी, सबको एक साथ जोड़ते, क्योंकि संविधान नहीं रहेगा तो लोकतंत्र नहीं रहेगा, लोकतंत्र नहीं रहेगा तो आवाज नहीं रहेगी, जब आवाज नहीं रहेगी तो कोई शोषण करेगा तो पीड़ित अपनी आवाज बोलेगा कैसे, और जब उसकी आवाज ही नहीं सुनी जाएगी तो जो शोषक होगा वो शोषण करता जाएगा, जो पीड़ित होगा उसके पास सहने के सिवाय कोई रास्ता नहीं बचेगा और फिर भारत अंधेरी गलियों में ढकेल दिया जाएगा। तो इस नाते बाबा साहब आज के समय पर सड़कों पर उतर जाते। तो अगर आज कोई नेता सड़कों पर उतरा है तब तो बाबा साहब का वारिस है, लेकिन अगर सड़कों पर नहीं उतरा है तो वारिस नहीं है। तो दोस्तों, इस विश्लेषण से हम आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आज के समय में बाबा साहब के ज्यादा नजदीक कौन नेता है, किस नेता की बात, किस नेता का आचरण बाबा साहब के करीब दिखाई दे रहा है। उनके जैसा एग्जैक्ट हो पाना संभव नहीं है, क्योंकि हर कोई अपने आप में विशेष है, हर कोई अपने आप में, हर व्यक्ति अपने आप में अलग होता है। लेकिन उनके जैसी सोच और तरीका कौन अख्तियार कर रहा है, कौन कुछ हल्का फुल्का मैच कर रहा है। अगर कोई आपको दिख रहा है तो आप उसे ही बाबा साहब का अनुयायी मानिए। बाबा साहब का अनुयायी घोषित होने के लिए किसी प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं है, किसी जात विशेष में पैदा होने की भी आवश्यकता नहीं है, किसी पार्टी विशेष का नेता होना या समर्थक होना या कार्यकर्ता होना भी जरूरी नहीं है। बाबा साहब का अनुयायी होने के लिए इतना ही पर्याप्त है कि जिन बुराई के दौर में बाबा साहब ने जिस तरह से कार्य किया था, उसी तरह की बुराइयों के दौर में जो कोई दूसरा उस तरह से आवाज उठा रहा है, कार्य कर रहा है, प्रयास कर रहा है, वो बाबा साहब का अनुयायी है। तो दोस्तों, मैं चाहूंगा कि इस वीडियो पर आप अपनी प्रतिक्रिया दीजिए कमेंट के रूप में, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब न किया तो सब्सक्राइब करिए। एक बात और दोस्तों, 14 अप्रैल को बाबा साहब की जयंती है। जिनको संविधान की किताब मंगानी है जल्दी करें, क्योंकि नहीं तो किताब पहुंचने में विलंब हो जाएगा। वैसे आप 14 अप्रैल से लगा 21 अप्रैल तक पुस्तक वितरण करिए, एक हफ्ते का समय रखिए पखवाड़े भर का, जिससे कि आसानी से आप पुस्तक वितरित कर सकें। लेकिन जिनको भी पुस्तक मंगवानी है कृपया हमारे इस नंबर पर संपर्क कर लें, जिससे कि आपके लिए किताब तैयार की जा सके। जय संविधान।